नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम आपको उस महिला के बारे में बताने जा रहे हैं जिसने राम मंदिर के निर्माण के लिए लगातार 28 वर्षों से उपवास धारण कर रखा है। 28 वर्षों से लगातार फास्ट पर हैं, खाना नहीं खाया है, व्रत पर हैं। तो आइए जानते हैं विस्तार से। अयोध्या में रामलला के जन्म स्थान पर भगवान राम का भव्य मंदिर यूँ ही नहीं बनने जा रहा है। इसके लिए सैकड़ों सालों तक राम भक्तों ने संघर्ष किया है और साथ ही साथ इसके पीछे कुछ ऐसी शक्तियाँ भी हैं जो दिखावे की दुनिया से बहुत दूर हैं। बस राम मंदिर के निर्माण का संकल्प लिए एकांत में साधना कर रही हैं। इन्हीं शक्तियों में से एक हैं मध्य प्रदेश के जबलपुर में रहने वाली बयासी साल की उर्मिला चतुर्वेदी। उर्मिला चतुर्वेदी की तपस्या ऐसी ही है जो आपको शबरी की याद दिला देंगे, जहाँ शबरी ने प्रभु श्री राम की प्रतीक्षा में न जाने कितने साल जंगल में रास्तों को फूलों से सजाते हुए बिता दिए थे, वहीं उर्मिला जी ने अपने जीवन के पूरे 28 साल उपवास करते हुए बिता दिए हैं। दरअसल 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को जब अयोध्या में विवादित ढांचा गिराया गया था तो उर्मिला जी ने संकल्प लिया था कि जब तक राम मंदिर का निर्माण नहीं हो जाता तब तक वह अन्न ग्रहण नहीं करेंगी। पिछले 28 सालों से उर्मिला जी ने राम नाम का जाप करते हुए अन्न का एक दाना भी नहीं खाया है। 28 सालों से फलाहार पर जीवित उर्मिला अयोध्या में रामलला के जन्म स्थान पर मंदिर निर्माण की प्रतीक्षा कर रही हैं और आखिरकार 28 साल बाद वह दिन आ ही गया। आखिरकार वो दिन आ ही गया जब 5 अगस्त को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी RAM MANDIR NIRMAN के लिए भूमि पूजन करेंगे। अब उर्मिला जी की खुशी का कोई ठिकाना नहीं है। उनका कहना है कि वो अयोध्या में रामलला के दर्शन के बाद ही सरयू तट पर अपना 28 साल का उपवास तोड़ेंगी। तो ये थी उस तपस्वी महिला की कहानी जिसने RAM MANDIR NIRMAN के लिए 28 साल से लगातार तप किया और अन्न का एक दाना भी ग्रहण नहीं किया। तो ये थी नवीनतम जानकारी। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करके और प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कर दीजिएगा ताकि सभी राम भक्तों को इसकी जानकारी मिल जाए।